My name is Nalini and welcome to my kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं शाही पनीर, वो भी वाइट ग्रेवी में। रेड ग्रेवी में भी ये बनता है, लेकिन आज मैं वाइट ग्रेवी में बनाने जा रही हूँ। इससे आपको ये भी पता चलेगा कि वाइट ग्रेवी कैसे बनती है। और रेस्टोरेंट स्टाइल शाही ग्रेवी देखना हो तो आप Nalini's Kitchen सब्सक्राइब जरूर करें। आइए देखते हैं कैसे बना। पहले हमको प्याज चाहिए। मैंने 2 मध्यम आकारी प्याज ले लिए और बड़े बड़े पीसेस में इस तरीके से काट लीजिए। ये 50 से 70 ग्राम खोआ है, इसको भी ऐड करेंगे। हमने थोड़े काजू ले रखे हैं, एक छोटा बाउल है, और इसके लिए हम बड़े काजू यूज़ नहीं करेंगे। इस तरह के टूटे काजू जो होते हैं वो रेस्टोरेंट वाले यूज़ करते हैं और टूटे काजू यूज़ करते हैं हम। इसको भिगो देंगे 1 घंटे पहले या आधे घंटे पहले। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप गुनगुने पानी में इसको भिगो दीजिए। अब इसको एक ग्राइंडर में डाल के फाइन पेस्ट बनाएंगे और इसका ये देखिए फाइन पेस्ट तैयार हो गया। एक पतीले में पानी लेंगे और उसके अंदर इस प्याज को डालेंगे और इसको खौलाएंगे तकरीबन 5 से 7 मिनट के लिए। अब आप देख रहे होंगे प्याज काफ़ी हद तक पक चुका है। इसमें हम डालेंगे कुछ इलायची के टुकड़े इस तरीके से, और साथ ही साथ डालेंगे इसमें 8 से 9 गार्लिक। इन सारी चीज़ों को भी हम 1 से 2 मिनट पकने देंगे और 2 मिनट के बाद हम गैस को ऑफ करेंगे और इसका पानी हम फेंकेंगे नहीं, इसके पानी को हम बाद में यूज़ करेंगे। और इसका पूरा ये सारा मटेरियल निकाल के हम ग्राइंड कर लेंगे। ये प्याज की प्यूरी भी रेडी हो गई। एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे 1 टीस्पून ऑयल। आप चाहे तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ ऑलिव ऑयल यूज़ किया है। और इसमें डालेंगे प्याज वाली प्यूरी बहुत आराम से। फ्रेंड्स, इसमें डालेंगे 2 tablespoon ginger garlic paste और इसको भूनेंगे, लगातार चलाते रहेंगे ताकि नीचे नहीं पकड़े। वैसे तो नॉन स्टिक है, नॉन स्टिक में जब भी आप बनाते हैं उसका एक फ़ायदा ये होता है कि ऑयल भी कम लगता है और नीचे कोई भी मसाले पकड़ते नहीं हैं। और मिर्ची खाने वालों के लिए मैं बता देती हूँ, हरी मिर्च यहाँ डालें 2 से 3, स्लिट करके डालें इस तरीके से। आप अगर कोई भी मसाले इसमें ऐड करेंगे तो इसका कलर बदल जाएगा। और हम शाही पनीर जो है, यानी कि शाही पनीर बनाने जा रहे हैं शाही तरीके से, वो भी वाइट ग्रेवी के अंदर। अब इसको पकने देंगे टिल 2 से 3 मिनट, इसको अच्छे से पकने देंगे। इस स्टेज पे अब हम डालेंगे अपनी ये काजू प्यूरी, इसको चलाते रहेंगे। अब इसको 7 से 10 मिनट के लिए कुक करेंगे। फ्रेंड्स, ये दही है, मैंने यहाँ पे 3 टेबल स्पून लिया है। इसको अच्छे तरीके से इस तरीके से मिला दें। फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छे से कुक हो चुका है। इसको आपको लगातार चलाना है, अदरवाइज ये नीचे पकड़ लेगा। मैंने इसमें टमाटर यूज़ नहीं किया है, तो आप ये सोचेंगे कि थोड़ा खट्टापन कैसे आएगा, इसमें टेस्ट कैसे आएगा। इन सारी चीज़ों में टेस्ट तो है ही। अब इसमें यही दही जो हमने अभी लिया है, इसको हम करके फेंटेंगे, इस तरीके से मिलाएंगे और लगातार चलाते रहेंगे। 2 तेज पत्ते डालेंगे, अब अच्छे से दही मिलाने के बाद इसमें हम ये क्रम्बल करके इस तरीके से हम इसमें खोआ ऐड करेंगे, इससे रिचनेस आएगी। और कहते ही ये शाही पनीर है तो शाही तरीका यही हुआ कि इसमें हमने खोआ डाल करके इसको और भी हेल्दी बनाया जाए। नमक ऐड करें स्वाद अनुसार और इसको अच्छे से मिक्स करें। अब इसमें paneer डालेंगे। मैंने यहाँ 250 ग्राम paneer लिया है। इस तरीके का पीसेस काट लेंगे। इसके अंदर हम ये paneer क्यूब्स डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे। जब आपके पास अगर खोआ नहीं है तो आप 1 टेबल स्पून जो है चीनी यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि मैं अपनी फैमिली के लिए बना रही हूँ, मेरे बच्चे के लिए बहुत हेल्दी है, तो मैंने इसमें खोआ यूज़ किया है। रेस्टोरेंट में खोआ ही यूज़ करते हैं इसको थिक भी बनाने के लिए, और इसमें जो हल्का सा मीठापन आता है उसकी वजह से ही आता है। इसको कुक करेंगे अनदर 5 से 7 मिनट, सारी चीज़ें मिल जाएं और इसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। वाह, our shahi paneer is ready now. बिल्कुल शाही तरीके से बनाया है और उसमें कुछ काजू, टूटी फ्रूटी, एक धनिया हल्का सा रख करके इसको कलरफुल बनाने का प्रयास किया है ताकि वो आपको अच्छा भी लगे।
तो आपने देखा वाइट ग्रेवी में शाही पनीर हमने कितनी आसानी से बनाया। अच्छा लगे तो लाइक एंड कमेंट कीजिएगा, अपने व्यूज़ दीजिएगा। आपके फीडबैक का मुझे हमेशा इंतज़ार रहता है। आपकी नलिनी अभी के लिए इजाज़त चाहती है। नमस्कार।